हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल टू you all. और मैं विनय स्वागत करता हूँ आप सब लोगों का हमारे इस इनिशिएटिव में, जिसमें आज हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ एल्गे। ठीक है, सो एक बार छोटा सा रिकैप, क्लासिफिकेशन में हमने बात की थी कि भाई हम यहाँ पर डिविजन्स जो बात करेंगे उन डिवीजन में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा, ठीक है, एंड स्पर्मेटोफाइटा, ये चार डिविजन्स होंगी और फिर ये सब डिविजन्स होंगे जैसे एल्गे। अब आज हम जो बात करेंगे एल्गे के हमने GENERAL CHARACTERISTICS के बारे में बात कर ली थी। थैलोफाइटा जो है ऑर्गन, थैलोफाइटा जो डिवीजन है उसके बारे में हमने डिटेल में बात कर ली, उसके GENERAL CHARACTERISTICS के बारे में बात कर ली थी, एल्गे के बारे में GENERAL CHARACTERISTICS के बारे में बात हमने कर ली थी। आज हम बात करेंगे जो टाइप्स ऑफ एल्गे जो इस किंगडम प्लांटे में आती हैं, यानी कि green algae, red algae and brown algae, उनके बारे में डिटेल में बात करेंगे आज से विद देयर एग्जाम्पल्स। ठीक है, और इसी तरह से एल्गे एंड आफ्टर दैट फिर ब्रायोफाइटा में बात करेंगे हम, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। तो डिटेल में इस चैप्टर को हम पूरे को कंप्लीट करेंगे। सो, आज हम बात जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है CHLOROPHYTA. तो CHLOROPHYTA का मतलब क्या है कि GREEN ALGAE. ठीक है, कॉमनली हम इस CHLOROPHYTA को क्या बोलते हैं, GREEN ALGAE बोलते हैं। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, GREEN ALGAE जो मैंने आपको बताया एल्गे के जो तीन ग्रुप्स हैं उनमें GREEN ALGAE जिसको हम CHLOROPHYTA बोलते हैं। ठीक है, हैबिटाट कहाँ पर ये जनरली पाई जाती हैं, तो ज़्यादातर जो GREEN ALGAE हैं वो मोस्टली फ्रेश वाटर में ही पाई जाती हैं। फिर बाकी जो है कुछ वो मैरीन है, कुछ सब एरियल हैं, कुछ स्नो में भी पाई जाती हैं, तो ये इनके हैबिटाट्स हैं। सब एरियल का मतलब यहाँ पर मैंने आपको कल भी बताया था कि जो ट्री लॉग्स हैं, ठीक है, या ट्री ट्रंक्स हैं, वहाँ पर जो है, या फिर थोड़ा सा मॉइस्चर है, ठीक है, वहाँ पर जो पाए जाते हैं, यानी कि पूरी हवा में भी नहीं और पूरी मतलब एक तरह से पूरी ज़मीन के अंदर भी नहीं या पानी के अंदर भी नहीं, ठीक है, तो उस तरह के मिट्टी, कई बार जैसे आप देखते हैं आपके घर के आसपास जहाँ पर मॉइस्चर हमेशा बना रहता है तो वहाँ पर ये ग्रो कर जाती हैं। ठीक है, इवन कुछ सॉलिड सरफेस पर भी, इवन जो आपके आयरन के कुछ टूल्स वगैरह होते हैं उन पर भी ये जो है हो सकती हैं ग्रो। ठीक है, कुछ जो है एपिजोइक हो सकती हैं। एपिजोइक का मतलब क्या है कि जो दूसरे एनिमल्स की बॉडी पर ग्रो करें, जैसे कि जू क्लोरेला की अगर हम बात करें तो जू क्लोरेला जो है वो आपको एसोसिएटेड मिलेगी स्पॉन्जेस के साथ। स्पॉन्जेस यानी कि फाइलम पोरीफेरा जो है आपका किंगडम एनिमेलिया में जो फाइलम पोरीफेरा है वहां पर ये उनके साथ क्या मिलेंगे आपको, एसोसिएटेड मिलेंगे जू क्लोरेला। इसी तरह से आपको जो ट्राइकोफिलस है, ये मैंने दोनों जीनस के नाम लिखे हैं, जैसे ट्राइकोफिलस है तो ट्राइकोफिलस जो है वो आपने देखा होगा स्लोथ एक मैमल होता है और ये जनरली पाया जाता है जो साउथ अमेरिका के रेन फॉरेस्ट में, ठीक है ना। ये जो स्लोथ बियर है, स्लोथ बियर जनरली हम इसको बोलते हैं, एक तरह का मैमल है ये, और ये ट्री ड्वेलिंग होता है, यानी कि ट्रीज पर जनरली रहता है ये। इसके, इसकी बॉडी पर जो है ये ट्राइकोफिलस नाम की जो है GREEN ALGAE पाई जाती है, जो जिसकी वजह से जो स्लोथ बियर है उसका कलर थोड़ा सा, उसका कलर कैसा होता है, ग्रीन हो जाता है, और ग्रीन होने के कारण उसको थोड़ी सी प्रोटेक्शन मिलती है फ्रॉम इट्स प्रीडेटर्स। कुछ पैरासिटिक भी होती हैं, पैरासिटिक होती हैं यानी कि जो है टी के प्लांट्स हैं, पेपर या कॉफ़ी के जो प्लांट्स हैं वहाँ पर ये ग्रो करती हैं, और इवेंचुअली करती क्या है, इनका जो बैड जो इफेक्ट होता है वो क्या होता है कि ये इनकी प्रोडक्शन को कम कर देती है, इसकी प्रोडक्टिविटीज़ को कम, प्रोडक्टिविटी को कम कर देती है, ठीक है ना, ये GREEN ALGAE, ठीक है, जो पैरासिटिक होती हैं। इसके बाद और पैरासिटिक में अगर आप नाम याद रखना चाहें तो नाम भी याद रख सकते हैं, सिफाल्यूरोस, सिफाल्यूरोस, मैं यहाँ पर स्पेलिंग लिख देता हूँ ताकि आपको अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, C E P H A L E U R sorry R O S, ठीक है, S sorry C P H A L E U R O S, ठीक है। सिफाल्यूरोस जो है वो एक तरह की पैरासिटिक क्या है, GREEN एल्गा है, ठीक है, जो आप याद रख सकते हैं। इनकी बॉडी यानी कि थैलस लाइक बॉडी, जैसे कि पहले बताया थैलस लाइक का बॉडी क्या होता है, जो body that is without differentiation, without differentiation into proper जो है true leaves, stem and roots, ठीक है, जो बॉडी प्रॉपरली जो है ट्रू रूट, स्टेम या लीफ में डिफाइंड या डिफरेंशिएट नहीं होती है वो थैलस लाइक बॉडी कहलाती है, ठीक है। तो यूनिसेलुलर मोटाइल भी हो सकते हैं, जैसे क्लैमिडोमोनास के केस में हम देखेंगे they are unicellular but they are motile क्योंकि दे हैव फ्लैजेला। यूनिसेलुलर हो सकती है, नॉन मोटाइल भी हो सकती है, यानी कि they do not have flagella, जैसे क्लोरेला। फिलामेंटस हो सकती हैं, यानी कि इलोंगेटेड बॉडी हो सकती है, ठीक है ना, इलोंगेटेड बॉडी हो सकती है, जैसे हम देखेंगे स्पायरोगायरा के केस में, यूलोथ्रिक्स के केस में, ठीक है, लेकिन अनब्रांच्ड, अनब्रांच्ड यूलोथ्रिक्स और स्पायरोगायरा के केस में, एंड फिलामेंटस ब्रांच क्लैडोफोरा के केस में। कॉलोनियल यानी कि सिंगल अकेली नहीं रहेंगी, कॉलोनी में रहेंगी, दूसरी जो है एल्गे है उनके साथ मिलकर रहेंगी, जैसे वॉलवॉक्स। अम्ब्रेला शेप्ड भी हो सकती है एसिटेबुलेरिया की, जो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, ये देखिए अम्ब्रेला शेप्ड एसिटेबुलेरिया है, ये क्लोरेला है, ठीक है, ये क्लैमिडोमोनास है, इसके बाद फ्लैजेला है, यूनिसेलुलर है ये, क्लोर, इसके पास क्या है, फ्लैजेला है, that's why it is motile, ठीक है। तो इस तरह से ये कुछ GREEN ALGAE के एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने आपको दिए हैं। इनका जो सेल वॉल होता है वो दो लेयर्ड होता है, आउटर जो लेयर होती है that is made up of pectose, again एक कार्बोहाइड्रेट होता है, एंड इनर जो layer it is made up of cellulose just like plants, and again it is a structural polysaccharide और कार्बोहाइड्रेट। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्योंकि they they perform photosynthesis, they have chloroplast and chlorophyll, तो कौन कौन से CHLOROPHYLL ए भी होता है, बी भी होता है, बता चुका हूँ। कैरोटीन्स भी हैं, जेंथोफिल्स भी हैं। अब ये क्या होते हैं, मैंने आपको एक बार शायद पहले ही बताया था कि अगर हम प्लांट्स के केस में बात करते हैं तो प्लांट्स के पास कुछ फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं जैसे CHLOROPHYLL. CHLOROPHYLL के बाद एक होता है कैरोटिनोइड्स, और कैरोटिनोइड्स जो हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है उनमें CAROTENE और एक होता है XANTHOPHYLL, ठीक है। CAROTENE के जैसे CAROTENE, अगर आप किसी स्पेशल CAROTENE का बात करना चाहें तो बीटा CAROTENE, जैसे हमारे केस में जो हमारा विटामिन ए है वो बीटा CAROTENE से बनता है, सबसे मोस्ट कॉमन CAROTENE है ये। इसके अलावा और भी CAROTENE है, जैसे आपने देखा होगा lycopene, L Y C O P E N E, L Y C O P E N E, lycopene. आपने देखा कि tomatoes, they are red in colour, red chillies they are because of the presence of this type of carotene and this is lycopene. तो कैरोटेनोइड्स जो हैं ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स ही होते हैं, प्लांट्स में भी होते हैं, इन एल्गे में भी पाए जाते हैं। ये कैरोटेनोइड्स दो टाइप के होते हैं, CAROTENE और CAROTENE. फिर इनके एग्जाम्पल जैसे बीटा CAROTENE, ठीक है, जो कि हमारे अंदर जैसे कैरेट के अंदर जैसे होता है बीटा CAROTENE, जिसकी वजह से वो इस कलर की भी होती है और हमें विटामिन इसलिए बोलते हैं, डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं कि if your eyesight is weak then you can you you should eat carrot, ठीक है, ताकि आपकी बॉडी में विटामिन ए बने, ठीक है, और वो बीटा CAROTENE से बनता है, इसका प्रिकर्सर है विटामिन ए का बीटा CAROTENE. LYCOPENE पता है मैंने आपको। जेंथोफिल्स, अगेन जेंथोफिल्स में भी जैसे कुछ आप एग्जांपल दे सकते हैं। जेंथोफिल्स भी एक तरह का क्या है, XANTHOPHYLL भी एक तरह का कैरोटेनोइड है, XANTHOPHYLL भी एक तरह का कैरोटेनोइड है, बस थोड़ा सा इसमें डिफरेंस होता है CAROTENE से। जैसे आप कुछ एग्जाम्पल याद रख सकते हैं, ल्यूटीन जैसे आप याद रख सकते हैं, और फ्यूकोजेंथिन भी एक तरह का जो है क्या है वो XANTHOPHYL है, जो कि आपको देखने को मिलेगा ब्राउन एल्गे में, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बताया था ये, यहाँ देखिए आप, अगर आप भूल गए हैं तो ये देखिए मैंने आपको आपको बताया था ब्राउन एल्गे में फ्यूकोजेंथिन, तो फ्यूकोजेंथिन भी क्या है आपका एक तरह का XANTHOPHYL है, ठीक है, ओके, ये बात आपको समझ में आ गई। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं किसके साथ, फूड रिजर्व, यानी कि फूड इनके पास जो है वो किस फॉर्म में, स्टार्च की फॉर्म में है। इनके पास एक्चुअल में स्टोरेज बॉडी जिनको हम बोलते हैं PYRENOIDS. ये क्वेश्चन जनरली पूछ लिया जाता है। PYRENOIDS क्या है, देखिए ऐसे बीच में जो है ये प्रोटीन होता है और इसके बाहर जो लेयर होती है वो स्टार्च की लेयर होती है, तो इस पूरी बॉडी को हम क्या बोल देते हैं, PYRENOIDS बोल देते हैं, ठीक है। और ये स्टोरेज बॉडी यानी कि जो फूड रिजर्व है वो है ये एक्चुअल में। रिप्रोडक्शन जो है it is by asexual mode and sexual mode both. Asexual mode में spore formation and most common spores are zoospores. I have already talked about this, this zoospores, ठीक है ना। और जब नॉर्मल कंडीशंस होंगी, जब फेवरेबल कंडीशंस होंगी, तो ये स्पोर फॉर्मेशन कौन से होंगे, ZOOSPORES बनेंगे और उससे ये सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, अ, होगा। और जब, अ, फेवरेबल कंडीशंस नहीं होंगी, यानी कि एक्सट्रीम कंडीशंस होंगी, तो APLANOSPORES, हिप्नोस्पोर्स, एकाइनीट्स, ओटोस्पोर्स, ये सब स्पोर्स बनेंगे। ये कैसे बनेंगे, क्यों बनेंगे, कब बनेंगे, वो सब हम बात करेंगे जब हम एग्जाम्पल्स की बात करेंगे। Sexual reproduction by gamete formation, fusion of gametes होगा, ठीक है, यानी कि सिनगैमी। और यहाँ पर तीन तरह के हो सकते हैं fusion of gametes, isogamy, anisogamy and oogamy. I think पहले ही बता चुका हूँ, फिर एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। ISOGAMY का मतलब यहाँ पर क्या है, ISOGAMY का मतलब क्या है, दोनों जो गैमेट्स हैं मेल और फीमेल गैमेट, वो स्ट्रक्चरली एंड फिजियोलॉजिकली यानी कि फंक्शनली स्ट्रक्चरली दोनों तरह से सेम होंगे, एकदम सेम होंगे। यहाँ पर थोड़ा अलग बना है लेकिन ये आप सेम बना लीजिए, बिल्कुल सेम होंगे, दोनों मेल और फीमेल गैमेट्स एकदम सेम होंगे। ANISOGAMY में क्या होगा, होगा ANISOGAMY में ये होगा कि गैमेट्स जो फीमेल और मेल गैमेट्स हैं, जो फीमेल और मेल गैमेट्स हैं वो कैसे होंगे, वो आपके स्ट्रक्चरली जो हैं, स्ट्रक्चरली तो आप कह सकते हैं कि वो आर सिमिलर होंगे, लेकिन वो साइज और बिहेवियर में अलग होंगे। जैसे स्ट्रक्चर तो मान लीजिए दोनों का ऐसा ही है, ठीक है, दोनों मान लीजिए स्क्वायर की शेप में, लेकिन एक का जो साइज है वो बड़ा है, एक का छोटा है, ठीक है, तो आप बोल सकते हैं ये ANISOGAMY या अनाइसोगैमस फ्यूजन होगा। OOGAMY में क्या होता है, OOGAMY में ये होता है कि जो फीमेल गैमेट होता है वो फूड लेडन होता है, वो नॉन फ्लैजिलेट यानी कि इमोटाइल होता है और लार्ज इन साइज होता है, जबकि मेल गैमेट जो होता है वो स्मॉलर इन साइज होता है और साथ में वो फ्लैजिलेटेड यानी कि मोटाइल वो होता है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में जब फ्यूजन होगी तो हम उसको बोलेंगे ANISOGAMY, सॉरी OOGAMY. जब इन दोनों के बीच में होगी, यानी कि देखिए स्ट्रक्चर तो दोनों का सेम है, स्क्वायर की ही शेप, ये रेक्टेंगल थोड़ा बन गया लेकिन स्क्वायर की ही शेप आप मान लीजिए, लेकिन साइज जो है स्ट्रक्चर सेम है लेकिन साइज में डिफरेंस है। यहाँ पर तो बिल्कुल ही अलग हो जाते हैं और यहाँ पर एकदम सेम हो जाते हैं, तो ISOGAMY या आइसोगैमस गैमेट्स, ठीक है। तो ये हमने देखा रिप्रोडक्शन का केस और इसी के साथ हमने ये अपना कंप्लीट कर लिया है। फॉर नोट्स यू कैन, uh, जो है, uh, download, uh, Telegram channel in your phone, है ना, और वहाँ से आप जो है TELEGRAM channel से मेरे, अ, चैनल पर जा सकते हैं, biology ज्ञान बाय विनयत्री। इसका लिंक जो है TELEGRAM channel का लिंक मैं इस वीडियो के, अ, डिस्क्रिप्शन में हमेशा देता हूँ, हर वीडियो में आपको मिलेगा। और उन वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं TELEGRAM channel के लिंक को, TELEGRAM channel को डाउनलोड करके वहाँ से आप फिर अपने pdf और ppt फॉर्मेट में नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। और मेरे यूट्यूब चैनल biology ज्ञान बाय विनयत्री को भी आप जो है, अ, जो है शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज्वाइन कीजिए, ताकि आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहे और वो वीडियोस ऑन टाइम आपको मिलती रहें, ठीक है। So till then, thank you, thank you very much, bye, take care.